तो चलिए सुबह की जब भागम दौड होती है और आपको पांच मिनिट में कुछ फटा फटिफिन स्नाग के लिए बच्चों के लिए बड़ों के लिए बनाना है तो आज की रेसिपी परफेक्ट है ये दो ब्रेड हमने बटर में या घी में आप अच्छे से सेख लीजिए और चलते हैं हम हमारे यहां पिर में इंगेट में कैसे आप 5 मिनिन के बना सकते हैं । आपको रात को सिभ बॉल मांश डालू बनाके रखने हैं और यह देखें हमने या दो बॉएल में पाटाटो या पे लिए है और इसको आप रात को फ्रिज में रख सकते है शुबह अब हम डालेंगे ब्लाक पेपर पाउडर आसपर टेस्ट आप अपने चटपटा बनाने के लिए अब यहां पर डालेंगे ग्रीन चिली तो देखे हरी मिर्च काटके हमने डाला है धनिया पता अच्छे से तो देखे बहुत सिंपल तयारी है धनिया पता कट करके रखे मैच रखे सुपे सुपे भागम दौड़े दो ब्रेट फटा फट सेखे घी और बटर में आप सभी का स्वागत है जाइका का तड़का में यह हम उपन टोस सांडविच बना रहे है बच्छों के टिफिन के लिए या बड़ो के ब्रेक्फिस्ट या स्नाक के लिए आप फटा फ अच्छे से इसको हमें टोस्ट करना है और अच्छे से यहां पर अभी रेखिए अब हम इसमें सिम्पल रेसिपी असान रेसिपी घर में अविलिबिन इंविडियन्स के सांग ग्रीन चटनी लगा देंगे इसमें थोड़ा सा इसको टेस्टी बनाने के लिए और यह सुबह अच्छा है जब बच्चों को कुछ फटाफट काना होता है तो आप टोस्ट बना सकते हैं उनके लिए उनको दे सकते हैं अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करिए जो दिखता है वो ही बनता है जायक का तड़का में यह चोटी-चोटी रेस जरूर करिए बास यह देखिए इसको अब यहाँ पे करा और इसको अब और टेस्ती बनाने के लिए बस इसमें दो इंग्रीडियन्स और लगाएंगे टोमाटो केचप लगा देंगे हमारे और यह देखिए ओपन आलू-टोस सांडवेच कितना सिंपल और आसान रेसिपी ह अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर करिए कॉमेंट्स में जरूर बताईए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है आपके लाइक साथ ने तो हमें पता चलता है कि कल भी एक अच्छी छोटी सिंपल रेसिपी के संग हमें वापिस आना है आप और इसमें अब हम बास को स्प्रिंकल कर देंगे देखें कितनी बढ़िया रेसिपी है ना बच्चों के लिए भी और बडों के लिए भी बूके पेट जाने के आपको जरूरत है नहीं अपने घर से टिफिन में बना के रखिए स्नाक में बना के रखिए अब रेक्फिस की तरह खाईए फटा- पी के संग, बढ़ा एवरीवान!